Hello and welcome to GATE Online Academy. मेरा नाम है MD Shami. आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि डाटाबेस क्या है, कैसे डाटा को कलेक्ट करके डाटाबेस बनाया जाता है, और हम लोग जानेंगे डाटा माइनिंग क्या है, डाटा को कलेक्ट करने के बाद कैसे उसका माइनिंग करें, साथ में कुछ टेक्निक्स के बारे में जानेंगे कि डाटा माइनिंग कैसे की जाती है, कैसे उसका एनालिसिस किया जाता है, और लास्ट में हम लोग जानेंगे डाटा विजुअलाइजेशन क्या है, डाटा को कैसे हम विजुअल फॉर्म में रिप्रेजेंट करें। तो चलिए बच्चों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए समझते हैं हम लोग पहला टॉपिक, व्हाट इज़ डाटाबेस। तो चलिए बच्चों, हम लोग जानते हैं डाटाबेस क्या है। डाटाबेस का मतलब है डाटाज का कलेक्शन। डाटा आप लोग जानते होंगे कि अगर आपके पास किसी कस्टमर का या किसी व्यक्ति का इन्फॉर्मेशन आ गए तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे अगर आपके पास किसी के एटीएम कार्ड का पिन या उसका इन्फॉर्मेशन मिल गया तो आप उससे पैसे निकाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप नहीं कुछ कर पाओगे। तो डाटा कितना इम्पोर्टेंट है आज के लिए ये आप जानते होंगे। तो यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे कस्टमर डाटा के बारे में बात करेंगे। तो सीआरएम में जो है हम लोग कस्टमर डाटा के बारे में स्टडी करते हैं। कस्टमर से डाटाज को किन किन टेक्निक से हम लोग ले सकते हैं ताकि हम लोग अपने कंपनी का इम्प्रूवमेंट के लिए उसको कैसे यूज़ कर सकें, इन सारे चीज़ों को हम लोग समझेंगे। तो पहला टेक्निक जो है फॉर्म्स एंड क्वेश्चनरीज। कहीं पे भी आप लोग जाते हैं तो डायरेक्टली आपसे फॉर्म्स भरा लिए जाते होंगे। कहीं पे भी आप गए होंगे तो फॉर्म्स भर के आपसे इन्फॉर्मेशंस ले लिए गए। अब आपसे इन्फॉर्मेशंस लेने के बाद जब आपने कहीं ब्लैंक छोड़ दिया तो कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए गए आपसे। क्वेश्चंस पूछ के उसने सारे डाटा को कलेक्ट कर लिया। तो ये सबसे बेसिक टेक्निक है डाटाज को कलेक्ट करने का। अगर कोई कस्टमर आपको फॉर्म्स भी नहीं भरना चाहता, इंटरव्यू भी नहीं देना चाहता है, तो हम लोग ये ऑब्जर्व करेंगे कि वो कहाँ पे जाता है, किन प्रोडक्ट्स को वो लेता है। तो वहाँ से हम डाटा कलेक्ट कर लिए कि उसका इंटरेस्ट कहाँ है, किन किन चीज़ों को वो ले रहा है, क्या चीज़ें वो देख रहा है, किन चीज़ों को प्रीफर कर रहा है। वो डाटा को कलेक्ट कर लिया ताकि जब वो हमारे पास आए तो हम उन चीज़ों को दिखा सकें जिसमें उसका इंटरेस्ट है। अब अगला जो हम लोग टेक्निक इस्तेमाल करेंगे, डॉक्यूमेंट्स एंड रिकॉर्ड। मतलब सारे इन्फॉर्मेशंस को कलेक्ट करने के बाद हमको वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, तो कस्टमर का डॉक्यूमेंट ले लेंगे। जैसे मान लीजिए उसने आप, आपको नाम बताया सोहन और डॉक्यूमेंट में मोहन लिखा हुआ है, तो जब आपने फ़ोन किया कि हाँ मोहन कहाँ है आप, तो आप वो बोलेगा नहीं नहीं मैं सोहन बोल रहा हूँ। तो आप इससे क्या होगा कि चीज़ें मैच नहीं करेंगी, तो आप आपको अपने कंपनी के लिए डाटाज को इवेल्यूट करने में मुश्किल आएंगी। अब अगला हम लोग पॉइंट जो समझेंगे फोकस ग्रुप। मतलब हम लोग फोकस करेंगे कस्टमर किस ग्रुप से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग पर्सनल डाटा को इकट्ठा नहीं करेंगे, ग्रुप्स के डाटा को इकट्ठा करेंगे, ताकि हम एक ग्रुप को जब इन्फ्लुएंस कर दें तो वहाँ एक पर्टिकुलर पर्सन नहीं, सारे जो ग्रुप्स वाले पर्सन होंगे, सारे पर्सन्स इन्फ्लुएंस होंगे तो आपके प्रोडक्ट को वो खरीद पाएंगे। अगला जो हम लोग टेक्निक लगाएंगे, ओरल हिस्ट्रीज। ओरल हिस्ट्रीज में क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे जब डाटाज कलेक्ट करने के लिए हम लोग ओरल हिस्ट्रीज का इस्तेमाल तब करते हैं जब मान लीजिए कोई कस्टमर आपके पास आया, वो मान लीजिए ऐसे ही चेक करने के लिए आया कि क्या आपका प्राइस है, किस प्राइस में आप बेच रहे हो। कुछ कस्टमर्स ऐसे भी आते हैं। तो अगर आपसे वो पूछा कि कोई लेडीज़ है, तो अगर आपसे वो पूछे कि साड़ी दिखाइए, तो साड़ी आपने दिखाया, दुनिया भर का साड़ी आपने दिखा दिया, वो कुछ पसंद ही नहीं कर रही है। तो यहाँ पे क्या है कि डाटा आपके पास है ही नहीं, इस वजह से इतना टाइम टेकिंग प्रोसेस चल रहा है। तो अब आप क्या करें कि उनसे अगर कस्टमर आप, दुकानदार अगर पूछा कि आप कहाँ से हैं, आ, आप कहाँ से आए हैं, आपका कौन किस जगह से आए हैं, तो अगर आप यूपी से हैं, बनारस से हैं, तो इन चीज़ों को वो एनालाइज करके आपको बनारस की साड़ी दिखाएगा। तो आप तो बनारस की साड़ी हो सकता है आपको पसंद हो, तो आप उसको मना नहीं कर पाएंगे। अगला जो है, सारे डाटा को कलेक्ट करने के बाद कंबाइनली हम लोग उस पर रिसर्च करते हैं कि डाटा हम किस तरह से यूटिलाइज़ करें, कितना हमारा डाटा जो है वो सेटिस्फाइड है, हमारे, हमारे जो लॉज हैं, हमारे जो बेनिफिट्स हैं, उस पर जो सेटिस्फेक्शन है, इन डाटा को हम लोग सेटिस्फाई कर सकें। अगला जो पॉइंट है बच्चों, ऑनलाइन ट्रैकिंग। ऑनलाइन ट्रैकिंग में क्या होता है कि जब हमारे डाटाज को कलेक्ट करने के बाद हमने कस्टमर को जब एडवर्टीजमेंट दिखाना है, तो ऑनलाइन ट्रैकिंग में हम लोग ये देखते हैं कि वो किस तरह के पोस्ट कर रहा है, किन चीज़ों पे ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है। मान लीजिए अगर वो ट्रैवलिंग उसकी हॉबी है, तो वो अगर कपड़े खरीदना चाहता होगा तो कपड़े हम उसको दिखा सकते हैं अलग अलग ब्रांड्स के, जो ट्रैवल्स में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, और ट्रैवल्स से जुड़ी हुई सारी चीज़ों को बेच सकते हैं। अगले तरीके का इस्तेमाल करेंगे हम लोग online marketing analysis. Online marketing analysis में देखते हैं कि जब कोई कस्टमर ऑनलाइन मार्केटिंग करता है, अमेज़ॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इन सारे चीज़ों में किन चीज़ों को ज़्यादा प्रीफर कर रहा है, तो इसका हम लोग एडवर्टीजमेंट कर कर सकें, उसको दे सकें, बता सकें अपने प्रोडक्ट्स के बारे में। अगला जो है social media monitoring. Social media monitoring का मतलब है कि आज के टाइम पे फेसबुक, व्हाट्सअप, गूगल ये बहुत ही मतलब हम लोग यूज करते हैं। ज़्यादातर तो फेसबुक का इस्तेमाल होता है मैसेजिंग के लिए, व्हाट्सअप का। तो इससे क्या करती है कंपनी जो है डाटाज को लेती है। अभी आपने फ़िलहाल देखा होगा कि व्हाट्सअप अपने डाटा को बेचने वाला था तो बहुत बवाल हुआ था इस पर, तो वो रुक गया। तो यहाँ पे क्या करती है कंपनी, अपने डाटाज को बेच देती है। तो डाटा का वैल्यू बहुत ज़्यादा है बच्चों। इन सारे जो टेक्निक्स हमने इस्तेमाल किए डाटा को कलेक्ट करने का, इससे क्या करते हैं हम किसी कस्टमर को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं और कस्टमर से अपनी लॉयल्टी को मेंटेन करते हैं, कस्टमर की लॉयल्टी को रिटेन करते हैं, कस्टमर हमारे पास रहे। ये सीआरएम में सबसे की फैक्टर है डाटाबेस, जिसका इस्तेमाल हम लोग डाटा को कलेक्ट करने के लिए करते हैं और अपने इम्प्रूवमेंट के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे।
तो बच्चों, आप लोग ये समझ चुके होंगे कि डाटाबेस कैसे बनाया जाता है, किन किन टेक्निक्स का इस्तेमाल करके डाटाज को कलेक्ट किया जाता है। डाटाज कलेक्ट करने के बाद अब बारी आती है प्रोडक्ट्स को बेचने की। तो प्रोडक्ट्स बेचने के बाद जब पेमेंट्स की बारी आती है तो कुछ पेमेंट ऑप्शंस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। सब कस्टमर का प्रेफरेंस अलग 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 होता है। कुछ सोचते हैं कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में रिस्क है तो वो कैश को देते हैं। जब आपको वो कैश देंगे तब क्या होगा कि कुछ पैसे वो कम करके देंगे, बहुत मतलब झिझक करेंगे देने में। लेकिन जब आपने ऑप्शंस को देंगे, आप गूगल पे से ट्रांजैक्शन कर लीजिए या फ़ोन पे से ट्रांजैक्शन कर लीजिए, तो वो उस ऑप्शन को बहुत जल्दी प्रेफर करेंगे और आपके प्रोडक्ट्स बहुत जल्दी बिकेंगे और कस्टमर्स आपके बढ़ेंगे। तो इन सारी चीज़ों को आप समझ चुके होंगे कि डाटाबेस कैसे बनाया जाता है, डाटाज को कलेक्ट करके किन किन टेक्निक्स का इस्तेमाल करके हम डाटा को कलेक्ट करते हैं, क्या क्या पेमेंट ऑप्शंस है हमारे पास। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, डाटा माइनिंग को समझते हैं हम लोग। तो चलिए बच्चों, जानते हैं हम लोग डाटा माइनिंग क्या है। डाटाज को हमने कलेक्ट कर लिया। डाटाज को कलेक्ट करने के बाद जब उस पर एनालिसिस करना होता है, रिसर्च करना होता है कि मान लीजिए हमारे पास कस्टमर के पास सारा डाटा है, कुछ प्रोडक्ट्स हमने अपने कंपनी से मंगाए हैं जो बच गए हैं, नहीं बिके हैं, तो क्या करते हैं हम लोग कि कंपनीज़ को इम्प्रूव करना होगा, उस प्रोडक्ट को बेचना होगा। तो बेचने के लिए नए नए ऑफर्स देते हैं ताकि कंपनी के लिए भी नई अपॉर्चुनिटी हम ला सकें और कंपनी को हम लॉस से प्रॉफिट पे जा सकें। जैसे मान लीजिए नए बिजनेसेस में जब हम लोग नए बिजनेसेस को करते हैं तो ये सब लोग जानते हैं कि उसमें रिस्क होता है कि ये प्रोडक्ट बिकेगा कि नहीं बिकेगा, पर बिजनेस जो है बिना रिस्क के नहीं चलता है। उसमें हमें रिस्क लेना होता है, कब प्रॉफिट हो कब लॉस हो इसका कोई भरोसा नहीं है। तो सारी चीज़ें रिस्क पर डिपेंडेंट होती हैं। तो सीआरएम जो है हमें ये हेल्प आउट करता है कि हम उस रिस्क फैक्टर को कम कर सकें। तो डाटा माइनिंग जो है रिस्क फैक्टर को कम करता है, नए अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाता है, नए कस्टमर को जोड़ता है और नए नए ऑफर्स को लाता है ताकि हम अपने सारे प्रोडक्ट्स को बेच सकें। अब हम लोग जानते हैं कि जो डाटा माइनिंग टर्म है ये आया कहाँ से। डाटा माइनिंग टर्म जो है 1936 में आया, एलन ट्यूरिंग ने इस वर्ड को लाया। जिस तरह से डाटा माइनिंग आज मॉडर्न डे में हम लोग करते हैं, पहले क्या होता था कि डाटा माइनिंग करना जब सॉफ्टवेयर का इवोल्यूशन नहीं हुआ था तो बहुत ही मुश्किल था क्योंकि paper वर्क होता था। जब हमने डाटाबेस बनाना चालू कर दिया कंप्यूटर्स पे तो डाटा माइनिंग करना इजी हो गया। तो टेक्निक्स के बारे में हम लोग जानेंगे आगे। अभी हम लोग जानते हैं कि डाटा माइनिंग के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं। माइनिंग मीन्स जैसे हम लोग कोल माइंस है, डायमंड माइंस है, तो वहाँ पे कोयला निकाला जाता है, तो माइनिंग मीन्स निकालना। तो जब डाटा को हम लोग स्टोर कर लिए अपने डाटाबेस में, तो अब उसको निकालेंगे। निकालने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है ताकि हम एनालिसिस कर सकें कि हमें कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है, क्या-क्या रेवेन्यू, क्या-क्या प्रोडक्ट्स बच गए हैं, कितना हमने जो इन्वेस्ट किया वो मेरे पास वापस आया कि नहीं आया। इन सारी चीज़ों के बारे में जानने के लिए डाटा माइनिंग की एनालिसिस की जाती है।
Improving cross selling and up selling. Cross selling मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था सेकेंड लेक्चर में कि क्रॉस सेलिंग क्या होता है। क्रॉस सेलिंग में हम लोग कॉम्बिनेशन बना के प्रोडक्ट्स का बेचते हैं। जैसे आप मैकडॉनल्ड्स में जाते होंगे तो बर्गर, फ्रेंच फ्राइज और कोला साथ में दिए जाते हैं। अप सेलिंग क्या है कि अब कंपनी क्या सोचती है कि अप सेलिंग करने के लिए जब आप स्मॉल पैकेट खरीदेंगे फ्रेंच फ्राइज का तो वो स्मॉल पैकेट ना दे के कुछ आपको प्रॉफिट बता के बड़े पैकेट को देगी कि सर आप बड़ा ले लीजिए, इसमें आपको इतना प्रॉफिट होगा, तो वो अप सेलिंग हो गया। Retaining customer and increasing loyalty, तो रिटेनिंग कस्टमर मीन्स कस्टमर को अपने पास आपको बरकरार रखना है ताकि कस्टमर किसी और के पास ना चला जाए, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे ऑप्शंस हैं अवेलेबल हैं। तो कस्टमर को रिटेन करने के लिए बहुत जगहों पे मेंबरशिप दिया जाता है, कार्ड भराया जाता है, फॉर्म भरा के आपको इसमें पॉइंट्स जुड़ेंगे, पॉइंट जुड़ेंगे जब आप चीज़ों को ख़रीदेंगे तो वो सारे जो प्रॉफिट होंगे उसमें थोड़ा सा ऐड करके आपको डिडक्ट करके दिया जाएगा। तो इससे क्या होता है कि कस्टमर जो है रिटेन रहता है और लॉयल्टी बनी रहती है कस्टमर की शॉपकीपर के साथ या बिजनेस में लॉयल्टी को मेंटेन करके रखते हैं। इंक्रीजिंग आर ओ आई यानी कि return on investment from marketing campaign. जब हम मार्केटिंग कैंपेन करते हैं, अपने एडवर्टीजमेंट करते हैं प्रोडक्ट्स की, तो हम जितना इन्वेस्ट किए उतना रिटर्न आना चाहिए। तो ये डाटा माइनिंग के थ्रू उसकी एनालिसिस करके हम सम, इसको बढ़ा सकते हैं। डिटेक्टिंग फ्रॉड, अब देखिए डिटेक्टिंग फ्रॉड में क्या किया जाता है कि जब हमारे पास सीआरएम का सॉफ्टवेयर है, डाटा है, तो फ्रॉड को डिटेक्ट करना, कहने का मतलब ये कभी-कभी क्या होता है कि कस्टमर जो है एक दो प्रोडक्ट लेके गया, एक का पैसा दिया, एक का नहीं दिया। तो ये सारी चीज़ें माइनिंग जब हम करेंगे, डाटा निकालेंगे, उस पर रिसर्च करेंगे, तो वहाँ से हम फ्रॉड को डिटेक्ट कर सकते हैं। तो कस्टमर को कांटेक्ट करके उनको बता सकते हैं कि सर आपका ये आपने एक ही प्रोडक्ट का पैसा दिया है, एक का नहीं दिया है। तो ये सारी चीज़ों को हम मेंटेन कर सकते हैं माइनिंग के द्वारा। Identifying credit risk and monitoring operational performance. तो मॉनिटरिंग ऑपरेशनल जो परफॉर्मेंस मॉनिटर हो रहा है कंप्यूटर में, जो सीआरएम सॉफ्टवेयर मौजूद है, तो सारी चीज़ें जो ऑपरेट हो रही हैं ये एक परफेक्ट वे में हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इन सारी चीज़ों को हम नज़र रख सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं डाटा माइनिंग के द्वारा। तो चलिए बच्चों, डाटा माइनिंग आप समझ गए होंगे, क्या क्या एडवांटेजेस है ये जान गए होंगे आप लोग। तो ये सीआरएम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है डाटा माइनिंग। ये सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। डाटाबेस करें, डाटाबेस हम डाटा को कलेक्ट करेंगे, फिर डाटा माइनिंग करेंगे, उसकी एनालिसिस करेंगे, कस्टमर्स के बारे में जानेंगे ताकि हम उससे लॉयल रह सकें और अपनी प्रॉफिट को बढ़ाएंगे, रेवेन्यू बढ़ाएंगे। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, डाटा माइनिंग कुछ टेक्निक्स के बारे में जान लेते हैं कि डाटा माइनिंग कैसे की जाती है। तो चलिए बच्चों, हम लोग जानते हैं कि डाटा माइनिंग में कौन-कौन से टेक्निक्स को इस्तेमाल किया जाता है डाटा माइनिंग करने के लिए। डाटा को स्टोर करने के बाद हम कैसे उसका माइनिंग करें और कैसे एनालिसिस करें। तो माइनिंग तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है, सारे चीज़ों को मैंने एक एक करके समझाया। अब उनके टेक्निक्स के बारे में समझेंगे। पहला है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है एक इंटरनी इंटरनली इनबिल्ट रोबोट है जो कि सॉफ्टवेयर से मौजूद होता है। जैसे स्कूल्स में आपने देखा होगा कि आपका डायरेक्टली नाम सर्च करके जान लेते हैं वो लोग कि आपका कितना फ़ीस रिमेनिंग है, कितना आपने जमा किया है, आप कितने क्लास अटेंड किया है आपने, तो इसमें सारा रिकॉर्ड्स आपका स्टोर होता है, ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होता रहता है। तो जब हम लोग किसी शॉप पे जाते हैं मॉल में, तो एक बार कोड के जरिए वो स्कैन कर लेता है सारे प्रोडक्ट्स को और सारे कैलकुलेशंस ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आप लोग समझ गए होंगे कि ये एक इनबिल्ट रोबोट है। अगला जो है market based analysis. Market based analysis को आप समझिए कि मार्केट बेस्ड एनालिसिस मतलब जब मार्केट में हम लोग प्रोडक्ट्स को बेच रहे हैं तो किन चीज़ों को हम लोग साथ में बेच सकते हैं, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो साथ में बेचने के लिए जब हम लोग टॉर्च बेचेंगे तो साथ में बैटरी, बिना बैटरी के टॉर्च चलेगा नहीं, और अगर रिचार्जेबल बैटरी है तो उसको चार्ज करने के लिए चार्जर की ज़रूरत होगी। अब चार्जर तो बेच दिया, अगर वो यूएसबी बेस्ड चार्जर है तो हम लोग यूएसबी भी चार्जर बेच सकते हैं। तो इन चीज़ों को हम मार्केट में समझ सकते हैं कि एनालिसिस करके डाटा माइनिंग के जरिए कि किन किन चीज़ों को हम साथ में बेच सकें। तो मार्केट बेस्ड एनालिसिस आप लोग समझ गए होंगे। आते हैं हम लोग क्लस्टरिंग पे। क्लस्टरिंग जो अगला प्रोसेस है डाटा माइनिंग की, क्लस्टरिंग में क्या किया जाता है बच्चों, इसमें ग्रुप्स बनाया जाता है कि कस्टमर जो है किसको ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा है, किस प्रोडक्ट की तरफ ज़्यादा आकर्षित हो रहा है, किसको ज़्यादा खरीद रहा है। तो ये जो है सारा सीआरएम के सॉफ्टवेयर में डाटा माइनिंग के जरिए हम लोग एक ग्रुप बना लेते हैं। अब मेरे पास जो प्रोडक्ट अवेलेबल है, जो भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल होते हैं उन सारे का ग्रुपिंग करते हैं और कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको अरेंज कर लेते हैं। सारी चीज़ें साथ में अरेंज की जाती है ताकि जब आप एक प्रोडक्ट खरीदें तो दूसरे प्रोडक्ट्स को भी साथ में ख़रीद लें। आप ये देखे होंगे कि बड़ा टेबल है जिसमें डाटा स्टोर है, ये सेक्शन वाइज डिवाइड है। मई 2019 ये पार्टीशनिंग की जा रही है और ये फाइल ग्रुप बनाया जा रहा है ताकि प्रोडक्ट्स हम अच्छे से उसको अरेंज करके बेच सकें। अगला है डाटा एनालिटिक्स। डाटा एनालिटिक्स एक टेक्निक है जिसके द्वारा हम स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन इवेल्यूट करते हैं कस्टमर का, निकालते हैं और उसको पर्टिकुलर स्टडी करके उस कस्टमर के प्रॉब्लम्स को समझ के उसको रिजॉल्व करते हैं और वो क्यों नहीं प्रोडक्ट को खरीद रहा है या क्या दिक्कतें आ रही हैं उसको, क्या वो नहीं समझ रहा है, वो सारे प्रोडक्ट्स के बेनिफिट्स को बताते हैं ताकि कस्टमर जो है हमारे पास आए और प्रोडक्ट्स को ले सके। अगला जो पॉइंट है बच्चों, तो डाटा एनालिसिस आप समझ गए होंगे। अगला पॉइंट है data warehousing. Data warehousing means ये लार्ज डाटाज का कलेक्शन है जहाँ पे सारे डाटाज को स्टोर किया जाता है अलग अलग सोर्स के द्वारा। डाटा कलेक्शन हमने पढ़ा कि डाटा को कैसे कलेक्ट किया जाता है किन किन टेक्निक्स के द्वारा। अब जहाँ ये स्टोर होता है, डाटा वेयर हाउस उसी का नाम है, तो ये एक गोदाम है, वेयर हाउस मतलब गोदाम। तो जहाँ से हम डाटा का एनालिसिस करेंगे, और रिपोर्टिंग करेंगे डाटा का और माइनिंग करेंगे। तो मार्केट को समझने के लिए ये बहुत ही ज़रूरी पॉइंट्स हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को आप समझ गए होंगे कि कैसे डाटा माइनिंग किया जाता है किन किन टेक्निक्स के द्वारा। तो सारे पॉइंट्स को आप एक एक करके ध्यान से समझिए और चलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे। तो चलिए बच्चों, हम लोग जानते हैं कि डाटा विजुअलाइजेशन क्या है, डाटा को कैसे विजुअल फॉर्म में रिप्रेजेंट करें हम लोग। जब डाटाबेस में ज़्यादा डाटा को स्टोर कर लिया, डाटा की माइनिंग कर ली, एनालिसिस कर लिया, तो उसको विजुअल फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करें, इसको हम लोग जानते हैं कि कैसे विजुअल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। पहले के टाइम में क्या होता था बच्चों कि पहले के टाइम में मॉडर्न टेक्निक्स नहीं आए थे, अभी तो मॉडर्न टेक्निक्स आ गए हैं डाटा को रिप्रेजेंट करने का। तो पहले हम लोग बार ग्राफ के थ्रू या पिक्टोग्राफ के थ्रू या ट्रेंड्स के थ्रू डाटा को रिप्रेजेंट करते थे, ताकि हम लोग सिंगल क्लिक में ये समझ सकें कि कंपनी में कितनी लॉसेस हो रही हैं, प्रॉफिट हो रही हैं और कितने हमारे रेवेन्यू रिटर्न आ रहा है, नए कस्टमर कितने जुड़ रहे हैं और पुराने कस्टमर कितने छोड़ के चले गए। तो हमारे कंपनी में सारी डिस्क्रिप्शन जो है एक ही ग्राफ में चीज़ों को रिप्रेजेंट कर दिया जाता था। अगर आपको कहीं पे ग्राफ के थ्रू रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है तो उसको समझना बहुत ही आसान होता है, और अगर वर्ड्स में दिया हुआ है तो उसको समझना बहुत ही लेंदी हो जाता है। तो विजुअल फॉर्मेशन आप लोग समझ गए होंगे कैसे किया जाता है डाटाज का। इन सारे डाटाज का रिप्रेजेंटेशन जो है हम एक सिंगल क्लिक में जान सकते हैं, ना कि हम एक एक कस्टमर को देखना पड़ेगा मुझे डाटाज में जाके। हम डायरेक्टली एक ग्राफ को देख के सारी जिस चीज़ों को समझ जाएंगे और जान जाएंगे कि और कैसे उसको रिड्यूस किया जाए। इन सारे फैक्टर्स को हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। हीट मैप आप देखिए, टू डी रिप्रेजेंटेशन जो है कितना सुंदर है। ये टू डी रिप्रेजेंटेशन बहुत ही ब्यूटीफुल वे में डाटाज को विजुअल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया गया है। इन सारे डिस्क्रिप्शंस को हम डायरेक्टली यहाँ से समझ सकते हैं डाटाज के बारे में कि क्या-क्या हमारे कंपनी में हो रहा है और कैसे उसको रिड्यूस किया जाए या हम अपने कंपनी को कैसे प्रॉफिट की तरफ ले जा सकते हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को आप समझ गए होंगे बच्चों। एक एक करके मैंने सारी चीज़ों को समझाया। इनके आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. अगर इस लेक्चर से कोई भी डाउट है या पिछले लेक्चर से कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।